नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel R K Yojana पर। दोस्तों, पेंशन धारकों के लिए एक बड़ी खबर, दिव्यांग, विधवा, वृद्धावस्था और कुष्ठ अवस्था सरकार ने सभी पेंशन्स को एक बड़ा तोहफा दिया है। अब इन पेंशन धारकों को दी जाएगी चार हज़ार पाँच सौ रुपये। जी हाँ दोस्तों, सरकार ने एक बड़ी सौगात आपको दी है। अब दोस्तों, यह पेंशन बढ़ोतरी किस राज्य सरकार द्वारा की गई है, कौन से राज्य में पेंशन धारकों को चार हज़ार पाँच सौ रुपये बढ़ाकर पेंशन दी जाएगी। वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले हमारा आपसे एक छोटा सा निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही दोस्तों, बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सके। चलिए दोस्तों, अब हम यहाँ पर वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं और आपको बताते हैं कौन सी राज्य सरकार द्वारा अब पेंशन बढ़ाकर दी जाएगी, चार हज़ार पाँच सौ रुपये बैंक खाते में पेंशनों के ट्रांसफ़र किए जाएंगे। समाज कल्याण विभाग की तरफ से एक बड़ी खबर निकल कर आ रही है। यह खबर दिव्यांग, विधवा, वृद्धावस्था और कुष्ठ अवस्था सभी पेंशन धारकों के लिए है। अब केंद्र और राज्य सरकार द्वारा सभी पेंशन धारकों को खुशखबरी दी जाती है कि सरकार ने पेंशन में बढ़ोतरी कर दी है। Widow pension, old age pension, divyang pension, kushtawasta pension, अब पेंशन में बढ़ोतरी के साथ सभी को चार हज़ार पाँच सौ रुपये पेंशन देने का प्रावधान निकाला गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यह लाभ सभी को नहीं दिया जाएगा, यानी कि जो व्यक्ति गलत तरीके से दस्तावेज बनवाकर सरकार से पेंशन का लाभ प्राप्त कर रहे थे, अब सरकार से उन्हें पेंशन नहीं दी जाएगी, उनकी पेंशन बंद कर दी जाएगी। जो योजना के पात्र होंगे, पेंशन लेने के हकदार होंगे, उन्हीं को ही पेंशन का लाभ दिया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि पहले प्रदेश सरकार द्वारा एक हज़ार दो सौ रुपये प्रति महीना पेंशन दी जाती थी, लेकिन अब इसे बढ़ाकर एक हज़ार पाँच सौ रुपये प्रति महीना पेंशन कर दी गई है, यानी कि सरकार द्वारा तीन सौ रुपये की बढ़ोतरी की गई है। यह बढ़ोतरी उत्तराखंड राज्य सरकार द्वारा कर दी गई है, जो कि सभी पेंशन धारकों को दी जाएगी। जो उत्तराखंड राज्य सरकार द्वारा अधीन आते हैं उन्हें पेंशन अब चार हज़ार पाँच सौ रुपये का लाभ दिया जाएगा। अब दोस्तों, यदि आप किसी और अन्य राज्य में रहते हैं तो उसकी जानकारी भी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। दिव्यांग, विधवा, वृद्धावस्था और कुष्ठ अवस्था सभी के बैंक खाते में पेंशन के एक हज़ार पाँच सौ रुपये प्रति महीना के हिसाब से चार हज़ार पाँच सौ रुपये ट्रांसफ़र सरकार द्वारा पेंशन की जाएगी। इसी प्रकार से उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा पहले दिव्यांग, विधवा, वृद्धावस्था और कुष्ठावस्था यानी कि सभी पेंशन धारकों को पाँच सौ रुपये प्रति महीना पेंशन दी जाती थी, लेकिन वर्ष 2022 में सरकार ने पाँच सौ रुपये की बढ़ोतरी की थी। इस प्रकार से अब पेंशन धारकों को तीन हज़ार रुपये पेंशन दी जा रही है। दिल्ली और हरियाणा सरकार की बात करें तो इन दोनों राज्यों में पेंशन धारकों को दो हज़ार पाँच सौ रुपये पेंशन दी जा रही है, यानी कि सभी राज्यों में पेंशन धारकों को अलग अलग पेंशन दी जा रही है। जैसे कि दिल्ली सरकार द्वारा पेंशन धारकों को पेंशन जो दी जा रही है, इसका प्रोसेस अभी चल रहा है, उनके बैंक खाते में pension transfer की जा रही है, यानी कि दो हज़ार पाँच सौ रुपये दिल्ली और हरियाणा सरकार द्वारा पेंशन लाभार्थियों को दिए जा रहे हैं। इसी प्रकार से उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा भी सभी पेंशन को, पेंशनर्स को पेंशन दी जा रही है, उनके बैंक खाते में तीन हज़ार रुपये की जो पेंशन किस्त है वह ट्रांसफ़र की जा रही है। लेकिन इसी बीच कई ज़िले ऐसे हैं उत्तर प्रदेश राज्य के जिनमें अभी pension transfer नहीं की गई है, उनमें भी जल्द ही pension transfer की जाएगी। दोस्तों, आप किस राज्य में रहने वाले हैं, किस राज्य के पेंशन धारक हैं, क्या आपके राज्य सरकार द्वारा pension transfer कर दी गई है या फिर नहीं की गई है, आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। यदि जानकारी को लेकर आपके मन में कोई सवाल है, कोई डाउट है, तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं, सभी सवालों का जवाब आपको दे दिया जाएगा। और यदि आपको हमारी दी हुई जानकारी थोड़ी सी पसंद आई है तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा। दोस्तों, आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा ताकि जो अन्य पेंशन धारक है जो नहीं जानते कि हमारे राज्य में कितनी पेंशन बढ़ोतरी की गई है, उन्हें भी पता चल सके। अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।